नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel के ऊपर। दोस्तों कल हमने अपनी वीडियो के अंदर यहाँ पर डिस्कशन किया था कि यहाँ पर जो कैरी फॉरवर्ड पोजीशंस हुई हैं एज ए रोल ओवर, वो पोजीशंस FIIs की जो हुई हैं वो बुलिश पोजीशंस हैं और अभी मार्केट के अंदर जब तक वो अपनी बुलिश पोजीशंस को क्लोज नहीं करते हैं जब तक मार्केट ऊपर ही रहेगी, नीचे नहीं गिरेगी। दोस्तों ये हमने डिस्कशन कर लिया था आप हमारी कल वाली वीडियो के अंदर। अब हम देखते हैं आगे मार्केट की सिचुएशन क्या है। दोस्तों आज के दिन मार्केट के अंदर मैं आपको एक चीज़ नई और दिखाना चाहता हूँ। ये मैं आज एनालिसिस कर रहा था तो यहाँ पे मैंने चेक करने की कोशिश की तो मुझे ये पैटर्न नज़र आया। आप देख सकते हो ये एक छोटा शोल्डर है, फिर ये एक बड़ा हेड है और अगर मार्केट को रिट्रेस करना भी हुआ तो ये जो एक इसकी नेक लाइन है ये आपको दिख रही होगी, तो नेक लाइन के आसपास हम वैसे भी पहुंच ही रहे हैं। अगर रिट्रेसमेंट करना हुआ तो यहाँ से थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट करके और फिर मेरे हिसाब से इसको एक अगर सच में ब्रेकआउट करना ही है तो रिट्रेसमेंट करके इसको फिर एक फ्रेश ब्रेकआउट देना चाहिए। तो मुझे ये समझ में आ रहा है एज ए पैटर्न। अब ये पैटर्न कंप्लीट होगा या नहीं होगा ये हम आगे आने वाले समय के अंदर देख पाएंगे, मार्केट अपने आप हमको बताएगा। लेकिन ये मुझे नजर आया तो मुझे लगा कि मेरे को आपके साथ शेयर करना चाहिए, तो मैंने आपके साथ ये शेयर किया है। अगर मैं इस नेकलाइन का रेसिस्टेंस देखूं तो मुझे नेकलाइन का रेसिस्टेंस जो नज़र आ रहा है वो मैं आपको समझा देता हूँ कहाँ पे है ये नेकलाइन का रेसिस्टेंस। वो है यहाँ पर दोस्तों 287 के आसपास। तो मैं आपको लिख भी देता हूँ 17,280 के आसपास इस नेकलाइन का रेसिस्टेंस है। इस बात को आपको समझना चाहिए। और मैं हमेशा से यही कहूँ कि भाई अभी जो है मार्केट धीरे धीरे अपने रेसिस्टेंस के आसपास पहुंच रहा है, तो थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग की तरफ भी ध्यान देना ज़रूरी है। मैं ये नहीं कह रहा सारी की सारी प्रॉफिट बुकिंग कर लो, हाँ, लेकिन 50% कम से कम प्रॉफिट बुकिंग को ज़रूर करिए। ठीक है, बात आपको समझ में आ गई होगी। मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो है आपकी मंथली कैंडल जो है अक्टूबर मंथ की, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी अभी। तो अक्टूबर मंथ की जो कैंडल है मैं आपको दिखाता हूँ, ये इसको हटा देते हैं पहले, हाँ आप देखिएगा। तो अक्टूबर के जो महीने की जो आपकी ये कैंडल बनी है ना, आप इस कैंडल को देखिए किस ज़बरदस्त तरीके से ये कैंडल बनी हुई है। दोस्तों मार्केट के अंदर जब कभी भी ये इस टाइप की कैंडल बनती हैं, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर बनी, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पर भी बनी, ठीक है, ये एक टाइप की मोजीबारू टाइप की कैंडल है, ठीक है, यहाँ पर भी बनी सेम टाइप की कैंडल, ठीक है, यहाँ है ना। तो अब आप समझो कि जब भी इस टाइप की कैंडल बनती है, ऐसी ही कैंडल यहाँ पर बनी है अक्टूबर मंथ के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कहते हैं, जब भी इस टाइप की कैंडल बनती है तो अगला महीना बेसिकली पॉजिटिव महीना होता है। इस बात को समझ के चलिएगा पहले से पहले, क्योंकि अभी जो है 1 नवंबर है, ठीक है, तो 1 नवंबर मतलब महीने का पहला दिन है, इसलिए मैं आपको इसकी इंपॉर्टेंस समझा रहा हूँ। दूसरी चीज़, डाटा भी जो है पॉजिटिव ही है, रोल ओवर जो है नवंबर मंथ के लिए पॉजिटिव ही हुआ है। डाटा पॉइंट्स भी इस चीज़ को सपोर्ट कर रहे हैं, तो इसलिए हम डाटा पॉइंट्स को भी अगर कोरिलेट करके देखेंगे तो ये चीज़ आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएगी। तो जैसे कि ये कैंडल है, इसके बाद देख सकते हो आप पॉजिटिव कैंडल, ऐसे ही जैसे कि ये कैंडल थी, इसके बाद आप देख सकते हो पॉजिटिव कैंडल, ऐसे ही देख सकते हो आप ये वाली कैंडल, इसके आगे जो है आप देख सकते हो पॉजिटिव कैंडल। सेम अगर मैं देखूँ तो यहाँ पे अक्टूबर मंथ के अंदर सेम कैंडल बनी है, तो हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक पॉजिटिव कैंडल। तो यहाँ पे ओवरऑल जो मार्केट का सेंटीमेंट है, जो मार्केट का जो इस वक्त बिहेवियर है वो बुलिश ही है, ठीक है। तो इस बात को ख्याल जरूर रखना। तो ये आपको मंथली कैंडल मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। वनडे की कैंडल मैंने आपको समझा दिया है रेसिस्टेंस कहाँ पर है, और आप साथ में देखना चाहें तो देख सकते हो वीकली कैंडल भी। तो वीकली कैंडल भी आपको दोस्तों देखिए यहाँ पे वीकली कैंडल में भी कोई यहाँ पर बेरिशनेस अभी तो नहीं है, ठीक है। और ये एक अच्छी बात है कि बेरिशनेस मार्केट में है नहीं। क्यों? क्योंकि डाटा पॉइंट्स इस चीज़ को अलाउ नहीं कर रहा है अभी। लेकिन हाँ, एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि मतलब मार्केट के अंदर जो है अभी <coughs> ये एक लेवल है जो कि रेसिस्टेंस लेवल भी है, जो कि निकल के आ रहा है ये वाला, ये तो जो 280 का लेवल था वो इस नेक लाइन का भी रेसिस्टेंस है यहाँ पर, और ये 280 के आसपास ये वाला रेसिस्टेंस भी है, ठीक है। तो ये एक रेसिस्टेंस का काम करेगा ही करेगा, कम से कम एटलीस्ट करंट एक्सपायरी के अंदर। लेकिन आपको यहाँ पे बेरिश नहीं होना है, डाटा पॉइंट्स के अगेंस्ट ट्रेड मत लेना, आप केवल और केवल अपनी बुलिश पोजीशंस को बुक कर लीजिए, ठीक है। प्रॉफिट बुकिंग की तरफ ध्यान दीजिए। होता क्या है, हमारा माइंडसेट क्या कहता है कि हमने बुलिश पोजीशंस बुक कर ली तो हम शांति से बैठते नहीं है, हम रिवर्स ट्रेड लेने की कोशिश करते हैं और वहां पर हम ट्रैप हो जाते हैं। ये काम मत कीजिएगा। अगर आप प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं तो प्रॉफिट बुकिंग की तरफ ध्यान दीजिएगा। और अगर बाई चांस इस एक्सपायरी डे जो कि परसों है, एक्सपायरी डे से पहले अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर क्लोज दे देता है जो कि है 17,290, ठीक है, इस 18,290 सॉरी, इसके ऊपर अगर क्लोजिंग दे देता है तो आप फ्रेश पोजीशंस दोबारा बना लीजिए लॉन्ग साइड की, ठीक है। तो ये है टोटल प्लानिंग जो मैं मतलब खुद के लिए मतलब प्लान किया हुआ है, ठीक है। तो डाटा पॉइंट्स के साथ साथ ही चलेंगे और कैसे कैसे मैंने प्लान किया वो मैंने आपको समझा दिया पूरा तरीके से। बात करते हैं अगर हम डाटा पॉइंट्स की, अब डाटा पॉइंट देख लेते हैं तो हो गई प्रेडिक्शन की बात, चार्ट की बात। फटाफट से डाटा पॉइंट चेक कर लेते हैं। डाटा पॉइंट्स में आप ये देखेंगे कि यहाँ पर जो कल बड़े प्लेयर्स जो है पुट सेलिंग लेके गए थे, पुट सेलिंग यहाँ पे पुट सेलिंग लेके गए थे, ये सारी की सारी इन्होंने प्रॉफिट में क्लोज कर दी हैं। ये लोग रिटेलर्स पुट बाइंग करने लेके गए थे, इनका आज बुक में लॉस में बुक कर ली हैं इन लोगों ने ये वाली पोजीशंस, तो आज भी रिटेलर्स को लॉस ही हुआ है ऑप्शंस के अंदर, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं। आज की जो नई पोजीशंस हैं तो FIIs यहाँ पे कोई भी पोजीशंस कैरी फॉरवर्ड करके नहीं लेके गया है, ठीक है। रिटेलर्स जो हैं वो आज भी कॉल राइटिंग लेके गए हैं और प्रोप्राइटर जो है वो कॉल राइटिंग ही लेके गए हैं। तो आज दोनों के दोनों कॉल राइटिंग लेके गए हैं। तो ये एक मतलब विचित्र बात है कि FIIs कुछ नहीं कर रहा, लेकिन हाँ एक इम्पॉर्टेंट बात है कि FIIs options में कुछ नहीं कर रहा आज के दिन, लेकिन उसने आज के दिन फ्यूचर्स के अंदर अच्छी खासी बुलिश पोजीशंस को ऐड किया है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, इन्होंने अपनी बुलिश पोजीशंस को ऐड किया है FIIs ने, और प्रोप्राइटर्स ने भी अपनी बुलिश पोजीशंस को ऐड किया है। तो अब आप समझ लो कि अगर ये लोग अपनी बुलिश पोजीशंस को ऐड कर रहे हैं और दूसरी तरफ रिटेलर जो है वो अपनी शॉर्ट पोजीशंस को लगातार 3 दिन से ऐड करते आ रहे हैं। तो दोस्तों मतलब फ्यूचर्स में अगर कोई बुलिश पोजीशंस को ऐड कर रहा है, वो भी स्पेशली FIIs, तो वो बुलिश ही कहलाएगा, ठीक है। चाहे हो सकता है कि अगले 2 दिन तक कोई बड़ा मूव ना आए क्योंकि उन्होंने ऑप्शंस में कोई नई बुलिश पोजीशंस नहीं ले रखी हैं, ठीक है। पर एक्सपायरी ओवर होने के बाद वो इन पोजीशंस को डेफिनेटली प्रूव प्रॉफिट में कर लेंगे। इसलिए अगर मार्केट एक्सपायरी के नज़दीक आपका छोटी सी मार्केट एक रेंज में ट्रेड करे तो घबराना मत, एक्सपायरी के बाद एक अच्छा मूव एक्सपेक्टेड है ही, अगर ये पोजीशंस ऐसे के ऐसे ही बुलिश रहती हैं तो, ठीक है। समझ में आ गया, क्लियर हो गई बात। तो ये था मार्केट का मतलब एक्सपेक्टेशन जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मार्केट कैसे मूव करेगी। टोटल अभी बेरिश पोजीशंस कोई भी ओपन नहीं है इनकी। टोटल इनकी 52,000 के आसपास पोजीशंस बुलिश हो चुकी हैं, जो कि एवरेज लेवल जो है इनका 17,642 का है और मार्केट की जो क्लोजिंग हुई है वो 18,145 की हुई है। तो तकरीबन तकरीबन 500 पॉइंट का प्रॉफिट अभी भी है, ठीक है। तो ये प्रॉफिट में ही है अभी भी और फ्यूचर्स के अंदर। तो ओवरऑल FII ही मार्केट को ड्राइव कर रहा है और FII अभी भी बुलिश ही है। तो अगर डिप आता भी है एक्सपायरी के आसपास, जस्ट because के एक्सपायरी के ऑप्शंस क्लोज होंगे, वहाँ पे पोजीशंस क्लोज की जाएंगी, थोड़ा बहुत डिप अगर आता भी है 100-150 पॉइंट का, तो वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी ही यहाँ पर होगी। इस बात को समझ के चलिएगा, ठीक है। फाइनली हम देख लेते हैं option chain. option chain से पहले हम चेक कर लेते हैं कि FII देखिए डेली बेसिस के ऊपर 20 अक्टूबर के बाद से, 20 अक्टूबर के बाद से डेली बेसिस के ऊपर FII buying कर रहा है, तो वो इस वक्त इक्विटी में बाइंग चल रही है उसकी, ठीक है। और साथ में option chain देखोगे तो option chain में यहाँ पर कॉल राइटिंग करके गए हैं बड़े प्लेयर, जो कि प्रोप्राइटर है, उसने कहा कि कॉल राइटिंग करी हुई है, 18,100 की करी हुई है, ठीक है, याद रखना इस बात को। और 18,200 की भी कॉल राइटिंग की है, ठीक है। दो कॉल राइटिंग यहाँ पे हो रखी हैं। अब मार्केट मेरे हिसाब से यहाँ पे देखिए 18,000 के ऊपर जो है फ्रेश पुट राइटिंग है, ठीक है, और 18,200 के ऊपर फ्रेश कॉल राइटिंग है। तो मार्केट को मेरे हिसाब से 18,000 से लेकर 18,200 के बीच में एक रेंज बाउंड मार्केट के तरीके से ट्रीट करना चाहिए अगले 2 दिन एक्सपायरी तक, ठीक है, मेरे हिसाब से। अगर लेकिन मार्केट बाय ऑन डिप ही है, अगर ये रेसिस्टेंस तोड़ दे तो घबराना मत, क्योंकि हमारा जो बायस है वो बुलिश ही है। लेकिन डिप आएगा तो कहाँ तक आ सकता है, 18,000 तक, और आता है तो वहाँ पे बुलिश पोजीशंस आपको ऐड ही करनी है एज पर the data.
बात समझ में आ गया, उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा। फाइनली देख लेते हैं हम यहाँ पर Banknifty क्या कहना चाहता है। तो Banknifty जो है वो यहाँ पर चार्ट ओपन कर लेते हैं Banknifty का। तो Banknifty जो है, हाँ, Banknifty जो है आज के दिन भी ये वीकली कैंडल है दोस्तों Banknifty की। Banknifty जो है एक अच्छी मूवमेंट देने के बाद ये है कंसोलिडेशन कर रहा है, याद रखना इसको कंसोलिडेशन कहते हैं। और ये कंसोलिडेशन जो हो रहा है ना वो आप चेक कर सकते हो, नीचे की जो रेंज है कंसोलिडेशन की वो है 40,800 की, ऊपर की जो रेंज है 41,000 की है। तो 40,800 से लेके 41,100, ठीक है, तकरीबन 300-400 पॉइंट का कंसोलिडेशन है जो कि तकरीबन तकरीबन वीकली बेसिस के ऊपर बहुत लंबा हो चुका है। तो एक्सपेक्टेड है कि मार्केट का ये ब्रेकआउट ऊपर की तरफ ही देगा, क्योंकि डाटा पॉइंट्स पॉजिटिव हैं, डाटा पॉइंट्स का अगेंस्ट नहीं जाना है, ठीक है। तो अभी जो सपोर्ट है जो कि काम करेगा मार्केट, देखिए Banknifty का एक एग्जैक्टली क्या है, वो एक वो है रेंज बाउंड मार्केट में है। तो यहाँ पर 40,800, ठीक है, ये वाला 40,800 का सपोर्ट है, ठीक। और दूसरी चीज यहाँ पर रेसिस्टेंस जो है वो ये है, ये 41,500 का, ठीक है। तो 500 और 300, 800 पॉइंट का ये रेंज है, ठीक है। तो जब मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट देगा, याद रखना जब भी मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट देगा 41,500 के ऊपर, ठीक है, तो प्लस इसमें 800 पॉइंट ऐड कर लेना, तो आपका टारगेट निकल के आ जाएगा। तो 8 5 13, तो 42,300 का टारगेट निकल के आएगा आपका, और एक अच्छा मूवमेंट भी आएगा, ठीक है। तो याद रखना डिप में आपको ऐड करना है, टारगेट ऊपर के मैंने दे दिए हैं। तो ये ब्रेकआउट जिस भी दिन देगा, मैं ये नहीं कह रहा कल दे देगा, जब भी देगा तो तब आपके टारगेट आ जाएंगे। टारगेट मैंने आपको समझा दिए हैं, ठीक है। दिन कितने हो गए कंसोलिडेशन में वो चेक कर लेते हैं, 1 2 3 4 5 6। तो मेरे हिसाब से 6 दिन हो चुके हैं, तो 7वां दिन, कल का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। NR7 जो होता है एक कॉन्सेप्ट होता है, NR4 और NR7 मतलब नैरो रेंज 4 और नैरो रेंज 7। 7 डेज तक अगर कोई नैरो रेंज होता है, मतलब कल भी एक नैरो रेंज, इसी रेंज के अंदर ट्रेड अगर करता है तो उसका ब्रेकआउट फिर 8वें दिन हो जाता है। तो अभी जो कंडीशन है वो NR7 की निकल के आ रही है, ठीक है, Banknifty के अंदर। तो उम्मीद करता हूँ या तो कल और या फिर परसों Banknifty ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देना चाहिए, ठीक है। तो डिप आए, डिप में घबराना नहीं है और डिप में अपनी पोजीशंस को ऐड करना है। ये था मार्केट का व्यू। उम्मीद करता हूँ वीडियो समझ में आ गया होगा। वीडियो समझ में आया तो अपनी लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। मिलते हैं कल अपने लाइव टेलीग्राम चैनल के ऊपर, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you so much for watching this video.